हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करने जा रहे हैं English की worksheet नंबर 83 और class 9 के सभी बच्चे इस worksheet पे अपना name, class teacher name mention करेंगे। डेट है 11/2/2021 और ये है ग्रामर worksheet. ग्रामर worksheet में आपको दो क्वेश्चंस दिए गए हैं। Question number first, choose the correct options to fill in the blanks to complete the below note about Nelson Mandela. So Nelson Mandela के बारे में आपको दिया गया है एक पैराग्राफ, इसको आपको कंप्लीट करना है। इसमें पांच फिलअप्स दिए गए हैं, इन पांचों फिलअप्स को आपको दिए गए ऑप्शंस देखने हैं और करेक्ट ऑप्शन आपको इसमें फिल करना है। इसके बाद आपको दे रखा है question 2, read the following conversation and choose the correct options to fill in the blanks in the following passage. आपको दिए गए पैसेज को पढ़ना है अच्छे से और उससे रिलेटेड फिर आपको नीचे कुछ ब्लैंक्स दिए गए हैं, आपको इसे कंप्लीट करना है। तो चलिए देखते हैं कि इस कन्वर्सेशन को कंप्लीट करने के लिए कौन-कौन से करेक्ट ऑप्शन हैं और कैसे सॉल्व करेंगे। इसे हम स्लाइड पे देखेंगे आंसर्स के साथ। इसके अलावा को-, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर दिया गया है, C A B message, to stay safe in the fight against COVID nineteen wear a mask. Okay, so यहाँ पे सबसे पहले क्या बोला गया है, Nelson Mandela dash by millions of South African even now. So answer is option number C, first answer है option C, is loved and respected. So Nelson Mandela is loved and respected by millions of South African even now. अभी भी यहाँ पे इज इसीलिए लगाया गया क्योंकि क्या कहने का मतलब है कि अभी भी मिलियंस ऑफ साउथ अफ्रीकन्स, जो साउथ अफ्रीका के बहुत सारे लोग हैं, आज भी नेल्सन मंडेला को बहुत प्यार करते हैं और बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। सो इसलिए यहाँ पे इज आएगा, is loved and respected. Then during his life time he dash at home and abroad. So यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, सेकेंड ब्लैंक्स में आपको ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, वॉज प्रेज्ड। ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या बोला है, ड्यूरिंग हिज लाइफ, उनकी लाइफ में, life time, he dash at home, so he was appraised, he was praised at home and abroad. Okay, उनको होम और अब्रॉड दोनों जगह क्या किया गया, प्रेज किया गया था। देन थर्ड ब्लैंक से he dash freedom for his own people, उन्होंने अपने लोगों के लिए क्या किया था। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, he decided to bring freedom for his own people, अपने लोगों के लिए फ्रीडम, आज़ादी, आज़ादी दिलवाने के लिए उन्होंने काम किया था उस वक्त। On tenth May 1994 he dash materialized his dream long cherished by the black people dash their lives to give dignity to their coming generation. So यहाँ पे ऑप्शन जो फोर्थ है इसमें ऑप्शन बी करेक्ट होगा, वॉज एबल टू। ठीक है, ये क्या चल रहा है, पास्ट टेंस में चल रहा है, वॉज एबल टू। और यहाँ पे फिफ्थ जो है इसमें ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, हु सेक्रीफाइस्ड। ठीक है, हु सेक्रीफाइस्ड।
सो यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन है आपका, इसमें सबसे पहले मदर कह रही हैं why are you late from school Amit, कि तुम स्कूल से आया है अमित, ठीक है, तो तुम लेट क्यों हो। सो अमित कहता है while coming from school to bus stop slipped by stepping on a banana peel. मैं फिसल गया था, क्यों फिसल गया था, बनाना का जो पील था, छिलका था, उस पर मेरा पैर पड़ा और मैं स्लिप हो गया, गिर गया बस स्टॉप पे। ओके, सो मदर कहती है ओ my son did you hurt yourself, क्या तुम्हें चोट तो नहीं लगी, तुमने अपने आप को चोट तो नहीं पहुंचा ली। सो अमित कहता है I got a bad brush on my left feet. तो वो कहता है कि मेरे लेफ्ट फीट पे हल्का सा खुरोच जैसे आ जाती है। सो यहाँ पे वो कहता है, देन मदर क्या बोलती हैं, अब अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो चार डायलॉग्स हैं, ठीक है, इसमें अगर आप इसे चेंज करेंगे, मदर आस्क्ड अमित, मदर ने अमित से पूछा। सो इसमें आपका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा फर्स्ट में, why he was late from school, कि क्यों वो स्कूल से आते वक्त लेट क्यों हो गया था। So mother asked Amit why he was late from school. So Amit replied that while coming from school to bus stop. So यहाँ पे ऑप्शन जो सी है सेकंड में, ठीक है, वो करेक्ट है, he had slipped by stepping on a banana. So उसने बताया कि वो बनाना का जो पील था उसकी वजह से उसने रिप्लाई किया। ओके, सो रिप्लाई यहाँ पे कर रहा है वो, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। देन इसके बाद है mother was shocked to hear this, she further asked. अब उन्होंने फिर से यहाँ पे पूछा, वो शॉक हो गई। So if he had hurt himself, क्या उसने अपने आप को हर्ट कर लिया है, ठीक है, चोट पहुंचा लिया। Amit answer that he had got a bad bruises on his left feet. So यहाँ पे आपका थर्ड में ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, if he had hurt himself. So आपको यहाँ पे टेंसेस का ध्यान रखना है, पास्ट टेंस, प्रेजेंट टेंस, कि कौन से टेंस से हम किस टेंस में चेंज करते हैं, इसका प्रॉपर चार्ट बनता है और उस चार्ट से आपको समझना पड़ता है कि पास्ट, प्रेजेंट से फ्यूचर और ये जो आपने टेंसेस पढ़े हैं इसमें कौन से टेंस से किस टेंस में हम जाएंगे, ठीक है। तो इसको समझने के लिए आपको बहुत अच्छे से सबसे पहले past tense, present tense, future tense और इनके जो पार्ट्स होते हैं उसे समझना बहुत ज़रूरी है। ओके।